Hello dear students, welcome to ATP. और बच्चों क्या हाल चाल है? तो बच्चों हम लोग पढ़ रहे थे चैप्टर biological classification, ठीक है। और biological classification में हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ लिया था fungi के बारे में। fungi के हम जनरल कैरेक्टर्स पढ़ चुके थे, fungi में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या कैसे होता है वो हम पढ़ चुके थे। और बच्चों हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो बेसिक मैकेनिज्म है वो पढ़ ली थी। और अब आज हम देखेंगे different methods of sexual reproduction in fungi. तो बच्चों methods of sexual reproduction in fungi, जो डिफरेंट मेथड है बच्चों वो कौन-कौन से हैं fungi के अंदर। सबसे पहले मेथड होता है planogametic copulation, planogametic copulation. Second method है बच्चों gametangial contact, gametangial contact. Third method है बच्चों गैमेटेंजियल कॉपुलेशन। बच्चों ये गैमेटेंजियल कॉपुलेशन जो होता है इसको हम कॉन्जुगेशन भी बोल देते हैं, गैमेटेंजियल कॉन्जुगेशन भी बोल देते हैं, ठीक है बच्चों। इसके अलावा नेक्स्ट मेथड जो है वो है स्पर्मेटाइजेशन, स्पर्मेटाइजेशन एंड एक और भी मेथड है बच्चों वो है सोमेटोगैमी, सोमेटोगैमी, ठीक है बच्चों। तो ये डिफरेंट मेथड्स होते हैं किसके, रिप्रोडक्शन के, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के fungi में। बच्चों इनको एक एक करके हम डिटेल में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं प्लेनोगैमेटिक कॉपुलेशन क्या होता है। तो बच्चों प्लेनोगैमेटिक कॉपुलेशन जो है उसके अंदर क्या होता है, जिससे दो फंगल हाइफी है। बच्चों यहाँ पर आपको पता है कि fungi जो है वो होमोथैलिक और हेटेरोथैलिक दोनों टाइप के होते हैं। तो सपोज हम जो एग्जाम्पल ले रहे हैं यहाँ पर हमने देखा कि fungi जो है वो हेटेरोथैलिक है और यहाँ पर जो डिफरेंट हाइफी है इसके ऊपर क्या हुआ, इसके ऊपर एक स्ट्रक्चर डेवलप हुई। किस टाइप की स्ट्रक्चर, जैसा कुछ हम स्पोरेंजिया देख रहे थे बिल्कुल बच्चों, बिल्कुल वैसा ही यहाँ पर यूनिसेलुलर ऐसा स्ट्रक्चर डेवलप हुआ। और इस स्ट्रक्चर के अंदर बहुत सारा माइटोसिस होकर के, क्योंकि बच्चों आपको पता है कि जो fungi होता है वो हैप्लॉइड होता है, तो इसने माइटोसिस करके अंदर ही अंदर क्या किए, बहुत सारे सेल जो है वो फॉर्म कर लिए। ये एक्चुअल में क्या है, ये है इसके गैमेट्स। तो बच्चों यदि गैमेट इस स्ट्रक्चर के अंदर फॉर्म हो रहा है तो इसको बोलेंगे हम गैमेटेंजिया। वो स्ट्रक्चर जिसके अंदर मेल गैमेट बनते हैं बच्चों उसको हम बोल देते हैं मेल गैमेटेंजिया। सपोज ये है मेल गैमेटेंजिया। मेल गैमेटेंजिया जो है बच्चों उसके लिए एक और भी टर्म हम यूज़ करते हैं यहाँ पर, वो है एंथेरिडियम। क्या है बच्चों वो वर्ड, एंथेरिडियम। तो यहाँ पर एंथेरिडियम के अंदर माइटोसिस के थ्रू बहुत सारे मेल गैमेट जो है वो फॉर्म हो गए बच्चों। इसी तरीके से सपोज दूसरी जो फीमेल हाइफी है उसके ऊपर भी ऐसी यूनिसेलुलर नॉन जैकेटेड स्ट्रक्चर जो है वो डेवलप हुआ और इसके अंदर भी माइटोसिस के थ्रू बहुत सारे गैमेट फॉर्मेशन हो चुके हैं। तो बच्चों ये जो दूसरा स्ट्रक्चर है इसको हम क्या बोलेंगे, ये है फीमेल गैमेटेंजिया। तो मेल गैमेटेंजिया और फीमेल गैमेटेंजिया का फॉर्मेशन हुआ है यहाँ पर, डिफरेंट थैलाई के ऊपर देख रहे हैं हम। और फीमेल गैमेटेंजिया जो होता है बच्चों उसको हम क्या बोल देते हैं, इसको हम बोल देते हैं उगोनियम। बच्चों एक बात ध्यान रखेंगे आपकी, जो fungi होता है उसके अंदर एंथीडियम और उगोनियम टर्म यूज़ करते हैं, यानी फीमेल गैमेटेंजिया है उसके लिए उगोनियम टर्म कर, यूज़ करेंगे। लेकिन यदि आप आगे पढ़ेंगे जब ये फीमेल गैमेटेंजिया मल्टी सेलुलर जैकेटेड होगी तब हम उसे आर्किगोनियम बोल रहे होंगे। ठीक है बच्चों, यानी ब्रायोफाइटा से आप इसको फीमेल गैमेटेंजिया को आर्किगोनियम बोलेंगे। बट अभी हमने क्या देखा, मेल और फीमेल गैमेटेंजिया जो बने उसके अंदर मेल और फीमेल गैमेट जो है उनका फॉर्मेशन हो जाता है और वो रिलीज़ हो जाते हैं। बच्चों ये जो मेल गैमेट और फीमेल गैमेट है वो दोनों सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। Male gamete and female gamete जो है वो मोटाइल भी हो सकते हैं, नॉन मोटाइल भी हो सकते हैं। यानी यहाँ पर आइसोगैमी, एनाइसोगैमी या ऊगैमी के थ्रू रिप्रोडक्शन जो है या फर्टिलाइजेशन जो है वो पॉसिबल है। यहाँ पर बच्चों फर्टिलाइजेशन का स्टेप जो होगा वो बिल्कुल वही होगा जो हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि सबसे पहले होगा प्लाज्मोगैमी। प्लाज्मोगैमी के टाइम पे क्या हुआ, ये दोनों मेल और फीमेल गैमेट जो है वो आपस में फ्यूज़ कर गए, लेकिन पहले फ्यूज़ हुआ क्या, सिर्फ इनका साइटोप्लाज्म और एक सेल बन गए जिसको हम क्या बोल सकते हैं, जिसको हम बोल सकते हैं डाइकैरियोटिक सेल। तो बच्चों ये डाइकैरियोटिक सेल जो है वो इमीडिएटली क्या कर लेती है, इमीडिएटली कर लेती है कैरियोगैमी। यानी इनके अंदर प्लाज्मोगैमी के बाद में कैरियोगैमी जो है वो इमीडिएटली हो जाता है, जिसकी वजह से एक स्ट्रक्चर बन जाता है जायगॉट। और ये जायगॉट की प्लॉइडी लेवल बच्चों क्या होगी, एन की टू एन। तो ये जायगॉट जो होता है वो टू एन हो जाता है, क्योंकि ये डाइकैरियोटिक सेल जो है इसकी प्लॉइडी लेवल है एन प्लस एन। जब कैरियोगैमी हो गई तो टू एन बन गया। ये स्ट्रक्चर क्या है बच्चों, ये है जायगॉट। और आपको पता है जायगॉट में फिर क्या होगा, मियोसिस। और मियोसिस होकर के क्या बन जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर हैप्लॉइड स्ट्रक्चर जो है वो फॉर्म हो जाएंगे, या हैप्लॉइड स्पोर जो है वो फॉर्म हो जाएंगे और ये जर्मिनेट हो जाएंगे किसके अंदर, फिर से न्यू हाइफी में जर्मिनेशन। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से आपने देखा कि जो लाइफ साइकिल हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर, या फिर हम जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेथड प्लानोगैमेटिक कॉपुलेशन जो हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं, इसमें आपने देखा क्या कि स्टेप्स जो है वो वही फॉलो हो रहे हैं जो हमने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पढ़ दिया। यानी सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले होगा प्लाज्मोगैमी, गैमेट बनेगा माइटोसिस से, गैमेट का फ्यूज हो, फ्यूजन होगा तो पहले सेल जो साइटोप्लाज्म होगा वो फ्यूज होगा, तो यानी पहले होगा प्लाज्मोगैमी, उसके बाद होगा क्या बच्चों, कैरियोगैमी। यहाँ पर प्लाज्मोगैमी के तुरंत बाद में कैरियोगैमी हो जाती है, इसका मतलब डाइकैरियोटिक स्टेज लाइफ साइकिल में एब्सेंट होगी, सेकेंडरी माइसीलियम बिल्कुल भी नहीं बनेगा और अल्टीमेटली मियोसिस होकर के हैप्लॉइड ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन हो जाएगा। बच्चों इस टाइप का रिप्रोडक्शन जो है वो नॉर्मली कहाँ देखने को मिलता है, इसका एग्जाम्पल क्या होगा बच्चों, इसका एग्जाम्पल है काइट्रीडियोमाइसीट्स। जो सिनकाइट्रियम है बच्चों उनके अंदर ऐसा होता है प्लाज्मो डायोफोरोमाइसीट्स। तो बच्चों ये कुछ प्रिमिटिव टाइप के fungi हैं जिनके अंदर इस टाइप का मेथड प्लानोगैमेटिक कॉपुलेशन जो है वो होता है। ठीक है बच्चों, अब हम देखते हैं नेक्स्ट मेथड जो था गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट। बच्चों देखते हैं कि गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट में क्या होता है। गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट जो होता है उस टाइम पे हम देखते हैं कि दो फंगल हाइफी है, सपोज यहाँ पर भी हेट्रोथैलिक कंडीशन है, तो इनके ऊपर गैमेटेंजिया का फॉर्मेशन स्टार्ट होगा। बिल्कुल वैसे ही यूनिसेलुलर नॉन जैकेटेड टाइप का गैमेटेंजिया जो है वो यहाँ पर भी फॉर्म होगा। और बच्चों मेल और फीमेल गैमेटेंजिया होगा यहाँ पर। जैसे मेल गैमेटेंजिया है वो यूनिन्यूक्लिएट या कोई बार मल्टी न्यूक्लिएट भी हो सकता है। मेल गैमेटेंजिया को हमने क्या बोला था बच्चों, क्या हमने इसे एंथेरिडियम बोला था क्या? यस, तो ये बन गया एंथेरिडियम और एंथेरिडियम के अंदर मेल गैमेट। ऐसे ही फीमेल गैमेटेंजिया जो है वो भी यूनिसेलुलर नॉन जैकेटेड होगा कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर भी है, इसके अंदर जो स्ट्रक्चर न्यूक्लियस है वो है फीमेल गैमेट। तो इस और फीमेल गैमेटेंजिया जो है बच्चों उसको हमने क्या टर्म दिया है, उसको क्या नाम दिया है, उगोनियम। तो इस तरीके से मेल फीमेल गैमेटेंजिया बनता है। और इसके बाद में होता है बच्चों प्लाज्मोगैमी। प्लाज्मोगैमी क्या होता है? प्लाज्मोगैमी वो प्रोसेस जिसमें अब यहाँ पर मेल और फीमेल गैमेटेंजिया पास-पास में होते हैं, एक दूसरे के कांटेक्ट में आकर के और कुछ इस तरीके से फ्यूज़ हो जाते हैं। तो बच्चों कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है जहाँ पर मेल जो है वो अपना सारा कंटेंट जो है वो साइटोप्लाज्म विद न्यूक्लियस जो है वो किसके अंदर इंसर्ट कर देता है, वो फीमेल जो यहाँ पर गैमेटेंजिया है उसके अंदर इंसर्ट कर देगा। यानी मेल से यहाँ पर सारा साइटोप्लाज्म जो है वो कहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाता है, विद न्यूक्लियस ये ट्रांसफ़र हो जाता है फीमेल के अंदर। बच्चों यही जो प्रोसेस हो रही है यहाँ पे, इसको हम क्या बोलेंगे, प्लाज्मोगैमी। यानी प्लाज्मोगैमी के बाद में क्या हो जाएगा, जो मेल गैमेटेंजिया है वो तो एम्प्टी सेल में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी ये धीरे धीरे डीजनरेट हो जाएगा, और जो फीमेल गैमेटेंजिया होगी बच्चों वो कन्वर्ट हो जाएगी किसके अंदर, यहाँ पर प्लाज्मोगैमी हुआ था, प्लाज्मोगैमी हुआ तो सपोज इसके पास डाइकैरियोटिक स्टेज जो है वो आ गई है। तो अब इसके बाद में प्लाज्मोगैमी होने के बाद में क्या हो जाएगा, इमीडिएटली इमीडिएटली हो जाएगा यहाँ पर कैरियोगैमी। ठीक है बच्चों, हमने पढ़ा हुआ है प्लाज्मोगैमी के बाद में तुरंत से कैरियोगैमी हो जाता है, और कैरियोगैमी होने के बाद में ये स्ट्रक्चर क्या बन गया, ये एक जाइगोट बन गया, और जाइगोट के ऊपर थिक कवरिंग यदि है बच्चों तो इस जाइगोट को विद थिक कवरिंग हम क्या नाम दे देते हैं, इसको नाम देते हैं हम, आ, इसका नाम हो जाएगा ऊस्पोर। क्या बन गया ये, ऊस्पोर। ऊस्पोर की प्लॉइडी लेवल क्या हो जाएगी बच्चों, टू एन हो जाएगी। और फिर ऊस्पोर क्या कर लेगा, मियोसिस कर लेगा, और मियोसिस करके इसने हैप्लॉइड स्ट्रक्चर बनाया और रिलीज कर दिया। ये हैप्लॉइड स्ट्रक्चर जो है वो जर्मिनेट हो जाएंगे फिर से किसके अंदर, न्यू फंगल हाइफी के अंदर।
तो बच्चों इस तरीके से आपने देखा कि लाइफ साइकिल के अंदर मेल और फीमेल गैमेटेंजिया जो होता है उसके बीच में डायरेक्ट कांटेक्ट के थ्रू जो है साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस जो है वो ट्रांसफ़र होता है। तो और जाइगोट जो होता है बच्चों वो थिक वॉल्ड होता है, उसको हम क्या बोल देते हैं, ऊस्पोर बोल देते हैं। बच्चों इसका एग्जाम्पल क्या है, कहाँ कौन से क्लास में इस टाइप का रिप्रोडक्शन मेनली देखने को मिलता है, वो है ओमाइसीट्स। ओमाइसीट्स का मेंबर, इंपॉर्टेंट मेंबर की यदि हम बात करें बच्चों, एल्ब्यूगो, एल्ब्यूगो जो है वो इंपॉर्टेंट मेंबर है ओमाइसीट्स का। ठीक है बच्चों, तो हमने गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट जो है वो मेथड देखा। अब बच्चों नेक्स्ट देखते हैं हम गैमेटेंजियल कॉपुलेशन और गैमेटेंजियल कॉन्जुगेशन। बच्चों इस मेथड में क्या होता है कि जैसे कि हम देखते हैं दो फंगल हाइफी, सपोज ये दो फंगल हाइफी जो है वो पास पास में ग्रो कर रहे हैं कुछ इस तरीके से, तो ये दोनों फंगल हाइफी जो है उनमें से एक जो है वो मेल की तरह बिहेव करेगा और एक जो है वो फीमेल की तरह बिहेव करेगा। अब होता क्या है, इन फंगल हाइफी पे सेम प्लेसेस पे अपोजिट साइड में कुछ प्रोजेक्शंस जो है वो इस तरीके से डेवलप होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो कुछ इस तरीके से प्रोजेक्शन जो है वो फॉर्म होना स्टार्ट हो जाएगा और ये प्रोजेक्शन जो बन रहा है इसके अंदर न्यूक्लियस का ट्रांसफर होने लग जाएगा। तो मेल और फीमेल गैमेटेंजिया जो है वो बहुत ज़्यादा डिफाइंड फॉर्म में यहाँ पर नहीं बनता है, इस तरीके से आउटग्रोथ होती है और ये प्रोजेक्शन जो होते हैं वो एक दूसरे से फ्यूज हो जाते हैं या एक दूसरे पे अटैच हो जाते हैं, कुछ इस तरीके से पहुँचे और फ्यूज़ हो गए। साथ ही इसके अंदर न्यूक्लियस जो है उसका नंबर भी एक से ज़्यादा होता है बच्चों। यदि न्यूक्लियस का नंबर एक से ज़्यादा है तो इसलिए हम इस स्ट्रक्चर को क्या बोल देते हैं, ये जो गैमीट की तरह बिहेव करेगा इसको हम बोल देंगे सीनो गैमीट। क्या बन जाता है इसमें, सीनोगैमीट बन जाता है बच्चों। और फिर क्या हुआ, फिर ये बीच में से सेप्टा डिसॉल्व हुआ और ये दोनों जो सीनोगैमीट बने थे बच्चों ये फ्यूज़ हो गए। अब फ्यूज़न में पहले क्या हुआ है, सबसे पहले हुआ है प्लाज्मोगैमी। ठीक है बच्चों, प्लाज्मोगैमी जब होगा तो यहाँ पर न्यूक्लियस का नंबर जो है वो डबल हो गया। और अब क्या होगा बच्चों, अब ये न्यूक्लियस फ्यूज हो जाएंगे, यानी यहाँ पर हुआ है प्लाज्मोगैमी और इसके बाद में होगा बच्चों इमीडिएटली क्या, कैरियोगैमी, यानी यहाँ पर हो गया है कैरियोगैमी। कैरियोगैमी होने के बाद में क्या हुआ बच्चों, ये जो स्ट्रक्चर थी ये कन्वर्ट हो गई किसके अंदर, जाइगोट के अंदर। अब यहाँ पर ये बन गया है जाइगोट। ठीक है बच्चों, जहाँ पर बहुत सारे टू एन न्यूक्लियस आप देख पा रहे हैं। और ये अपने चारों तरफ थिक कवरिंग बना लेता है बच्चों। ये जो थिक कवरिंग चारों तरफ बनाया है, रेजिस्टेंट कवरिंग, क्योंकि नॉर्मली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो अनफेवरेबल कंडीशन में होता है, तो इस थिक कवरिंग को बच्चों हम बोल देते हैं जाइगोस्पोर। क्या बना दिया इसने, जाइगोस्पोर बना दिया। अब ये जाइगोस्पोर जो है वो दो टाइप का जर्मिनेशन शो करता है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। ठीक है बच्चों, यदि हम राइजोपस के बारे में पढ़ रहे हैं तो वहाँ पर इनडायरेक्ट जर्मिनेशन होता है। कैसे, Indirect germination, indirect germination by जर्म स्पोरेंजियम। ठीक है बच्चों, तो इनडायरेक्ट जर्मिनेशन होता है किसके थ्रू, जर्म स्पोरेंजियम के थ्रू। यानी यहाँ पर क्या होता है, ये जो जाइगोस्पोर है यहाँ से ब्रांच निकलती है डिवाइड होकर के, और ये अपने आप में क्या करती है, ये ऊपर की तरफ ग्रो करती है और एक स्पोरेंजिया यहाँ पर बनाती है। इस स्पोरेंजिया को हम क्या बोल रहे हैं बच्चों यहाँ पर, जर्म स्पोरेंजियम। जर्म स्पोरेंजियम के अंदर जर्म स्पोर बन रहे बच्चों, वो कौन से डिवीजन से, मियोसिस से हैप्लॉइड स्ट्रक्चर जो है उसका फॉर्मेशन हुआ है, यानी यहाँ पर मियोसिस भी हुआ है। और बच्चों मियोसिस होने के बाद में जो ये हैप्लॉइड स्पोर बने हैं वो रिलीज़ हो जाएंगे, और ये हैप्लॉइड स्पोर जो है वो यहाँ से रिलीज़ होकर के जब जर्मिनेट करेंगे तो फिर से क्या बन जाएगा, न्यू फंगल हाइफी जो है उसका फॉर्मेशन हो जाएगा। वो कैसा होगा, हैप्लॉइड होगा। ठीक है बच्चों, ये भी एन एन। तो इस तरीके से हमने देखा कि गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट या सॉरी गैमेटेंजियल कॉपुलेशन या कॉन्जुगेशन की प्रोसेस जो है वो कंप्लीट होती है। बच्चों ये मेथड जो है वो किस में देखने को मिलता है, ये देखने को मिलता है राइजोपस में, या फिर हम बोल सकते हैं क्लास जाइगोमाइसीट्स में। जाइगोमाइसीट्स के अंदर ये मेथड होता है, और जाइगोमाइसीट्स का इंपॉर्टेंट मेंबर जो है बच्चों वो आप ध्यान रखेंगे राइजोपस। राइजोपस इंपॉर्टेंट मेंबर है। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद में नेक्स्ट मेथड जो है बच्चों हम देखते हैं स्पर्मेटाइजेशन। बच्चों स्पर्मेटाइजेशन मेथड जो है वो कैसा मेथड है कि यहाँ पर आप देखते हैं कि फंगल हाइफी है, सपोज ये एक फंगल हाइफी और ये दूसरी फंगल हाइफी है, मान लीजिए कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर एक फंगल हाइफी जो है, एक जो थैलस है उसके ऊपर डेवलप हुआ मेल गैमेटेंजिया। बच्चों जब स्पर्मेटाइजेशन की प्रोसेस होती है तो उसके अंदर जो मेल गैमेटेंजिया बनता है उसे स्पर्मेटेंजिया बोलते हैं। यानी ये जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, वो है स्पर्मेटेंजिया। स्पर्मेटेंजिया जो है बच्चों इसका मतलब क्या है, स्पर्मेटेंजिया जो है वो मेल गैमेटेंजिया है, और इसके अंदर जो मेल गैमेट बनते हैं बच्चों वो होते हैं स्पर्मेशिया। मेल गैमेट को क्या बोलते हैं, स्पर्मेशिया। फीमेल गैमेटेंजिया जो है वो वेल डिफाइंड नहीं होती बच्चों, that is like any hyphae, और हम इसको क्या बोल देते हैं, हम बोल देते हैं रिसेप्टिव हाइफी। ये जो है वो क्या है, रिसेप्टिव हाइफी। और बच्चों ये रिसेप्टिव हाइफी के ऊपर जो ये जो आपको पॉइंटेड पार्ट दिख रहा है, इस पॉइंटेड पार्ट को हम बोल देते हैं ट्राइकोगाइनी।
तो यहाँ पर फीमेल गैमेटेंजिया जो है वो वेल डिफाइंड नहीं है, बट मेल गैमेटेंजिया जो होता है वो डिफाइंड होता है, उसमें स्पर्मेटेंजिया। तो बच्चों हैप्लॉइड है, fungi एज यूजुअल हैप्लॉइड है, तो माइटोसिस के थ्रू मेल गैमेट बना होगा, यहाँ पे स्पर्मेशिया बना होगा। अब क्या होता है बच्चों, ये स्पर्मेटेंजिया जो है वो ब्रेक हो जाता है और स्पर्मेशिया को रिलीज़ कर देता है। यानी यहाँ पर स्पर्मेटेंजिया में से क्या हुआ, स्पर्मेटेंजिया से स्पर्मेशिया जो है वो रिलीज़ हो गया बच्चों। और ये रिलीज़ होकर के कहाँ पे पहुँचता है, ये रिलीज़ होकर के पहुँच जाता है किसके पास में, जो रिसेप्टिव हाइफी होता है उसके ऊपर पहुँच जाता है। ठीक है बच्चों, और जब ये रिसेप्टिव हाइफी के ऊपर जाके मर्ज करेगा तो क्या हो जाएगा, ये यहाँ से रिलीज़ हुआ है और इसके ऊपर आके जुड़ गया। क्या हो जाएगा बच्चों, इसके बीच में यहाँ पर होगी अब क्या, प्लाज्मोगैमी। प्लाज्मोगैमी हो जाएगी बच्चों। प्लाज्मोगैमी होता है तो क्या होता है, एक यहाँ पर डाइकैरियोटिक जो है वो सेल बन जाएगा, और बच्चों ये डाइकैरियोटिक सेल जो है वो फर्दर कुछ इस तरीके से ये फर्दर डिवाइड करेगा, यानी यहाँ पर डाइकैरियोटाइजेशन होगा। क्या होगा, डाइकैरियोटाइजेशन। डाइकैरियोटाइजेशन क्या प्रोसेस होता है बच्चों, जिसके अंदर इससे एक जो डाइकैरियोटिक माइसीलियम है उसका फॉर्मेशन हो जाता है। तो इस तरीके से प्रोसेस जो है वो कंप्लीट होती है। और उसके बाद में हो जाएगा क्या, कैरियोगैमी एंड मियोसिस। कैरियोगैमी हुआ तो कुछ सेल जो है वो किसकी तरह बिहेव करने लग जाएंगे, जाइगोट की तरह। और फिर क्या हो जाएगा इसके अंदर, मियोसिस। और मियोसिस होने के बाद हैप्लॉइड स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन, हैप्लॉइड स्पोर्स वगैरह बन गए, और इनके जर्मिनेशन से जब ये जर्मिनेट होंगे तो क्या बन जाएगा, न्यू हाइफी बन जाएगी। तो बच्चों इस तरीके से स्पर्मेटाइजेशन वाली प्रोसेस कंप्लीट होती है। और बच्चों स्पर्मेटाइजेशन प्रोसेस जो है वो मेनली किन के अंदर देखने को मिलती है, रस्ट fungi के अंदर, यानी मेनली जो है वो बेसिडियोमाइसिटीज और बच्चों कुछ एस्कोमाइसीट्स जो होते हैं उनके अंदर भी ये स्पर्मेटाइजेशन प्रोसेस होता है। ठीक है बच्चों, और अब बच्चों एक प्रोसेस और जो है लास्ट हम पढ़ते हैं वो है सोमेटोगैमी। बच्चों सोमेटोगैमी जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस में क्या होता है, इस प्रोसेस में मेल और फीमेल जो हाइफी होते हैं वो अलग नहीं होते हैं, कोई भी बॉडी की सेल जो होती है वही क्या होती है, वही आपस में फ्यूज़ हो जाती है और किसकी तरह बिहेव करने लग जाता है वो, वो आ, मेल और फीमेल कोई भी सेल जो है वो मेल और फीमेल गैमेट जो है उनकी तरह बिहेव करने लग जाता है। ठीक है बच्चों, तो सपोज कुछ इस तरीके से मेल और फीमेल हाइफी हैं बच्चों। अब इनके अंदर क्या हुआ, इनके अंदर दो सोमेटिक सेल जो हैं वो आपस में फ्यूज़ हो गए। सपोज़ ये दो सोमेटिक सेल हैं, ये आपस में फ्यूज़ हो गए, तो ये सोमेटिक सेल के फ्यूज़न के साथ ही क्या होता है, ये एक डाइकैरियोटिक सेल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, यानी इसके अंदर क्या बन गया, इसके अंदर एक डाइकैरियोटिक सेल का फॉर्मेशन हो गया। तो ये वाली प्रोसेस जो है इसको हमने क्या बोला, प्लाज्मोगैमी।
तो बच्चों यहाँ पर कोई वेल डिफाइंड जो स्पेशलाइज्ड रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है उनका फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, बल्कि कोई भी दो सोमेटिक सेल जो है वही आपस में क्या होते हैं, वही आपस में फ्यूज़ हो जाते हैं और फ्यूज़ होकर के किसकी, किसका फॉर्मेशन कर रहे हैं, वो प्लाज्मोगैमी करके डाइकैरियोटिक सेल का फॉर्मेशन कर रहे हैं। यानी ये एक सेल बन गई जिसको हम क्या बोलेंगे, डाइकैरियोटिक सेल। अब बच्चों ये डाइकैरियोटिक सेल जो है इसके अंदर होता है डाइकैरियोटाइजेशन। डाइकैरियोटाइजेशन होगा तो बच्चों क्या होगा, ये जो डाइकैरियोटिक सेल है ये डिवाइड करती जाएगी और जो भी माइसीलियम बनेगा उसके अंदर कंप्लीट माइसीलियम जो है उसके अंदर दो न्यूक्लियस जो है वो प्रेजेंट होगा। तो इस माइसीलियम को हम क्या बोल देंगे, ये माइसीलियम जो है बच्चों वो है सेकेंडरी माइसीलियम। तो हाइफी जो बनेगा वो डाइकैरियोटिक होगा, उसको ही हम सेकेंडरी माइसीलियम बोलते हैं। इसका मतलब बच्चों यहाँ पर क्या देख रहे हैं आप कि प्लाज्मोगैमी और कैरियोगैमी के बीच में टाइम गैप ज़्यादा होता है, ठीक है। तो सोमेटोगैमी और स्पर्मेटाइजेशन दोनों प्रोसेस ऐसे हैं जिनमें प्लाज्मोगैमी के बाद में इमीडिएटली कैरियोगैमी नहीं होती है। तो फिर लेटर ऑन क्या होगा बच्चों, लेटर ऑन यहाँ पर कोई सेल जो है उसके अंदर कुछ प्रोजेक्शन डेवलप होने स्टार्ट हो जाएंगे। वो प्रोजेक्शन कैसे होते हैं कि वो प्रोजेक्शन हो सकते हैं या तो सैक लाइक या फिर क्लब लाइक, और न्यूक्लियस जो है वो इन प्रोजेक्शन के अंदर ट्रांसफ़र होने लगता है। तो बच्चों जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि ये प्रोजेक्शन एक साइड में हम बना रहे हैं, कैसा, इधर बनाया सैक लाइक, इधर बनाया हमने क्लब लाइक, और यहाँ पर ये न्यूक्लियस जो है वो इसके अंदर ट्रांसफ़र हो जाता है। ट्रांसफ़र होने के बाद में बच्चों अब होगा क्या, कैरियोगैमी, यानी न्यूक्लियस का फ्यूज़न जो है वो किसके अंदर होता है बच्चों, ये सैक लाइक या क्लब लाइक स्ट्रक्चर के अंदर होता है। यहाँ पर हुआ है कैरियोगैमी। इसी तरीके से इस डायग्राम में यहाँ पर हुआ है बच्चों कैरियोगैमी। तो यहाँ पर क्या बन गया, यहाँ पर बन गया टू एन न्यूक्लियस, ये है जाइगॉट टू एन, सेम चीज जाइगॉट टू एन। तो बच्चों ये सैक लाइक स्ट्रक्चर जहाँ पे बनता है सैक लाइक, उसको बोलते हैं हम एस्कस। तो इस, इसका मतलब क्या है, ये जो इधर इस साइड में डायग्राम बना रहा हूँ वो किसका लाइफ साइकिल या रिप्रोडक्शन शो कर रहा है, एस्कोमाइसिस का। और यहाँ पर ये क्लब लाइक स्ट्रक्चर जो है बच्चों, ये क्या होता है, ये क्लब लाइक स्ट्रक्चर है, क्लब लाइक, और इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम बेसिडियम। तो इसका मतलब ये बेसिडियोमाइसिटीज का लाइफ साइकिल है। तो एस्कस के अंदर कैरियोगैमी हुई, यहाँ पर हमने देखा बेसिडियम के अंदर कैरियोगैमी हुई। अब कैरियोगैमी के बाद में नेक्स्ट स्टेप क्या है बच्चों, मियोसिस। और मियोसिस होगा तो एक मियोसिस, नॉर्मली एक मियोसिस और एक माइटोसिस होता है, तो टोटल एट सेल जो है वो फॉर्म होते हैं, one two three four five six seven eight. तो ये जो एट सेल्स यहाँ पे फॉर्म हुए इनको बोलते हैं बच्चों, बच्चों हम एस्कोस्पोर, यानी एस्कस के अंदर क्या फॉर्म हो गए, एस्कस के अंदर फॉर्म हो गए एस्कोस्पोर। और बच्चों यहाँ पर बेसिडियम के अंदर यहाँ पर सिर्फ एक मियोसिस होता है, यहाँ पर तो एक मियोसिस एक माइटोसिस हुआ, सिर्फ मियोसिस हुआ। तो यदि सिर्फ मियोसिस होगा तो बच्चों बेसिडियम में फोर सेल्स बनेंगे और वो सेल्स जो है वो एक्सोजीनसली डेवलप होते हैं कुछ इस तरीके से, वन टू, स्टेरिक मेटा से अटैच है बच्चों, थ्री फोर। तो बच्चों यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर है इसको क्या बोलेंगे हम, ये बेसिडियोस्पोर है। क्या है? बेसिडियोस्पोर। और ये बेसिडियोस्पोर कहाँ पे बन रहे हैं? बेसिडियोस्पोर बन रहा है बेसिडियम पे, बेसिडियम। ठीक है बच्चों, तो इस टाइप की स्ट्रक्चर बेसिडियोमाइसिस में, यानी क्या ऐसा बोलते हैं कि एस्कोस्पोर हैप्लॉइड है, बेसिडियोस्पोर भी हैप्लॉइड है, बिल्कुल सही बात है। एस्कोस्पोर एंडोजीनसली बन रहा है जबकि बेसिडियोस्पोर एक्सोजीनसली बन रहा है। फिर यहाँ से क्या होंगे, यहाँ से एस्कोस्पोर्स रिलीज हो जाएंगे। एस्कोस्पोर जो है वो हैप्लॉइड है और यहाँ से रिलीज हो गए, रिलीज होने के बाद जर्मिनेट होंगे, क्या बन जाएगा, न्यू हाइफी फॉर्मेशन हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही यहाँ पे बेसिडियोस्पोर जो है वो रिलीज हुए, बेसिडियोस्पोर भी कैसे हैं, एन है, बेसिडियोस्पोर एन, और ये जब जर्मिनेट होंगे तो फिर से क्या हो जाएगा बच्चों, न्यू हाइफी का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ पर मैंने एक ही डायग्राम में आपको दो जो क्लास है बेसिडियो और एस्कोमाइसिटीज उनको एक्सप्लेन किया। तो बच्चों एस्कोमाइसिटीज में ऐसा चलता है, यानी ये जो साइड पे मैंने दिखाया ये लाइफ साइकिल है एस्कोमाइसिट्स का, उनमें कुछ इस टाइप की स्ट्रक्चर जो है उनका फॉर्मेशन होगा, जबकि इस साइड जो डायग्राम है बच्चों वो है बेसिडियोमाइसिट्स का। तो सोमेटोगैमी जो है वो एस्को और बेसिडियोमाइसिट्स दोनों में होता है बच्चों, लेकिन ज़्यादा एक्यूरेटली या ज़्यादा कॉमनली बेसिडियोमाइसिटीज में देखने को मिलता है, एस्कोमाइसिटीज में अदर मेथड्स भी प्रेजेंट होते हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हमने देखा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के जितने भी मेथड हैं उन सबको। बच्चों अब इसके बाद में हम देखते हैं fungi का क्लासिफिकेशन। तो बच्चों fungi जो है उसको हम कौन कौन सी क्लासेस में डिवाइड करते हैं कि fungi को हम पहले मेनली डिवाइड कर सकते हैं चार क्लास में। कौन कौन सा होता है, एक होता है फाइकोमाइसीट्स, देन फाइकोमाइसीट्स जो है बच्चों इसको हम फर्दर डिवाइड कर सकते हैं दो क्लास के अंदर। वो दो सब क्लास जो है वो कौन कौन सी है, वो है ओमाइसीट्स एंड जाइगोमाइसीट्स। इसके अलावा फाइकोमाइसीट्स के अलावा एस्कोमाइसीट्स, बेसिडियोमाइसीट्स एंड ड्यूटेरोमाइसीट्स।
तो बच्चों मेन कुछ अब इंपॉर्टेंट बात देखते हैं इन सब क्लासेस के बारे में। ऊमाइसीट्स जो होता है बच्चों, इसको हम बोल देते हैं एल्गल fungi. क्यों? क्योंकि ये एल्गे के जैसी प्रॉपर्टी, सेल वॉल सेलोजिक होना, मोटाइल स्पोर्स का प्रेजेंट होना, ठीक है, तो वो शो करता है। जाइगोमाइस्टीज जो है बच्चों, इसको हम कॉन्जुगेशन fungi भी बोलते हैं। क्यों बच्चों इसको, इसको हम कॉन्जुगेशन fungi बोल रहे हैं? क्योंकि इसके अंदर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का मेथड था बच्चों, वो क्या था? वो गैमेटेंजियल कॉपुलेशन या कॉन्जुगेशन था। एस्कोमाइस्टीज जो होता है बच्चों, इसको हम सैक fungi भी बोल देते हैं। क्यों हम सैक fungi बोल रहे हैं बच्चों यहाँ पे? क्योंकि इसके अंदर जो एस्कस है वो सैक लाइक स्ट्रक्चर की फॉर्म में था। बेसिडियोमाइस्टीज जो होता है बच्चों, इसको हम क्लब fungi भी बोलते हैं। फिर से बच्चों क्यों क्लब fungi बोलते हैं? क्योंकि इसके अंदर जो बेसिडियम था वो कैसा था? वो क्लब लाइक था। और ड्यूटेरोमाइस्टीज जो होता है बच्चों, इसको बोलते हैं हम fungi इम्परफेक्टाई। बच्चों क्यों हम इसको fungi इम्परफेक्टाई बोल रहे हैं? क्योंकि एक्चुअल में जो ड्यूटेरोमाइस्टीज के मेंबर होते हैं उनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है, यानी परफेक्ट स्टेज जो होती है वो एब्सेंट होती है, इस वजह से इसको हम fungi इम्परफेक्टाई बोलते हैं। तो फिर क्या होता है कि एक्चुअल में एस्को और बेसिडोमाइस्टीज के वो मेंबर जिनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होते हैं, उनको कहाँ पे क्लासीफाई कर दिया गया है? ड्यूटेरोमाइसीट्स में। यदि इनके अंदर फिर कभी सेक्सुअल रिप्रोडक्ट स्टेज जो है वो फाइंड आउट हो जाती है तो हम इसको यहाँ से निकाल के फिर से क्लासीफाई कर देते हैं कहाँ पे? एस्को या बेसिडियोमाइसीट्स में। ठीक है बच्चों, अब जैसे हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की, जो माइसीलियम था या हाइफी था वो कैसा था, हाइफी और माइसीलियम। तो बच्चों जो ओमाइसीट्स था इसके अंदर हमने देखा था कि माइसीलियम जो है वो ब्रांच या अनब्रांच्ड हो सकता है और किस टाइप का था, मल्टी न्यूक्लिएटेड सीनोसाइटिक यानी एसेप्टेट टाइप का हाइफी जो है वो प्रेजेंट था। जाइगोमाइसीट्स जो है बच्चों उनके अंदर भी सेम ऐसा ही कंसेप्ट था और हमने देखा था कि यहाँ पर भी सीनोसाइटिक कंडीशन है, ब्रांच अनब्रांच्ड हाइफी जो है वो प्रेजेंट होता है, एसेप्टेट टाइप का होता है। एस्कोमाइस्टीज की यदि हम बात करते हैं बच्चों तो एस्कोमाइस्टीज में जो हाइफी होता है वो सेप्टेट होता है और जनरली प्राइमरी माइसीलियम प्रेजेंट होता है। बच्चों एस्कोमाइस्टीज में प्राइमरी माइसीलियम जो है वो लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए होगा, सेकेंडरी माइसीलियम शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए होगा। यानी यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात है कि प्राइमरी माइसीलियम, प्राइमरी माइसीलियम क्या है बच्चों? प्राइमरी माइसीलियम जो है वो यूनिन्यूक्लिएट वाला है, आ, वो लॉन्गर टाइम के लिए होगा, लॉन्गर ड्यूरेशन। और जबकि सेकेंडरी माइसीलियम, सेकेंडरी माइसीलियम क्या है बच्चों, जो आफ्टर प्लाज्मोगैमी डाइकैरियोटिक सेल जो है वो डिवाइड करके बना रहा था वो था सेकेंडरी माइसीलियम। तो सेकेंडरी माइसीलियम जो होता है वो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होता है, secondary mycelium for shorter duration. जबकि यदि हम बात करें बच्चों बेसिडियोमाइसिटीज तो यहाँ पर उल्टा होता है। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर मेन जो स्टेज होती है वो कौन सी वाली होती है, वो डाइकैरियोटिक वाली होती है, यानी कि मेन माइसीलियम जो होगा वो सेकेंडरी होगा, सेकेंडरी माइसीलियम।
for longer duration, यानी प्रोमिनेंट फेज है लाइफ साइकिल का। और जो प्राइमरी माइसीलियम होता है वो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होता है, वो लाइफ साइकिल का रिलेटिवली रिड्यूस्ड फेज है। प्राइमरी माइसीलियम, प्राइमरी माइसीलियम जो है बच्चों वो किसके लिए, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए। और बच्चों ड्यूटेरोमाइसिटीज जो है उसके अंदर एस्को या बेसिडियो के मेंबर हैं, तो ज़रूर से ये भी कैसा होगा, ये भी सेप्टेट टाइप का हाइफी होगा, लेकिन इसके अंदर डाइकैरियोटिक स्टेज नहीं होती है बच्चों। क्यों डाइकैरियोटिक स्टेज नहीं होगी? क्योंकि इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है, ठीक है, प्लाज्मोगैमी नहीं होती, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से हमने देखा स्ट्रक्चर के बारे में। अब देखो बच्चों अदर फीचर्स को कंपेयर करते हैं हम। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों कि आखिर ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है। तो ओमाइसीट्स के अंदर ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो मेनली जूस्पोर के थ्रू होता है, मोटाइल स्पोर के थ्रू। जाइगोमाइसीट्स में मेनली एप्लेनोस्पोर बनते हैं बच्चों। एस्कोमाइसिटीज के अंदर क्या होता है, इसके अंदर मेनली कोनिडिया का फॉर्मेशन होता है। और बच्चों बेसिडियोमाइसिटीज में कोई ऐसी स्पेशलाइज्ड एसेक्सुअल स्पोर एब्सेंट। तो इसका मतलब ये कैसे रिप्रोडक्शन कर रहा है बच्चों, ये रिप्रोडक्शन कर रहा है फ्रेगमेंटेशन के थ्रू एसेक्सुअली और वेजिटेटिवली। और ड्यूटेरोमाइसिटीज जो होते हैं बच्चों, यदि एस्कोमाइसिटीज का मेंबर है तो इसके अंदर भी क्या होगा, कोनिडिया का फॉर्मेशन होगा। इसके बाद में बच्चों सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है, ओमाइसिटीज के अंदर हमने देखा था गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट, मेनली क्या होता है, गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट होता है। जबकि जाइगोमाइसिटीज के अंदर मेनली क्या होता है बच्चों, गैमेटेंजियल कॉपुलेशन वाले मेथड से, गैमेटेंजियल कॉपुलेशन। एस्कोमाइसिटीज जो होता है बच्चों उसके अंदर क्या होता है, सोमेटोगैमी एंड अदर मेथड्स, और भी मेथड्स होते हैं। बेसिडियो के अंदर मेनली सोमेटोगैमी एंड स्पर्मेटाइजेशन, और बच्चों ड्यूटेरोमाइसिटीज में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। यदि बच्चों सेक्सुअल स्पोर की बात करते हैं तो ओमाइसीट्स में जो सेक्सुअल स्पोर होगा वो होगा ऊ स्पोर, और ऊ स्पोर की प्लॉइडी लेवल क्या है, टू एन, क्योंकि जाइगोट के ऊपर थिक कवरिंग से बना है। और ऐसे ही जाइगोमाइसिटीज के अंदर जो स्पोर होगा बच्चों zygospore, ploidy level two N. Ascomycetes में क्या होगा बच्चों, एस्कोस्पोर, प्लॉइडी लेवल एन। बेसिडियोमाइसिटीज में बेसिडियोस्पोर, प्लॉइडी लेवल एन, जबकि ड्यूटेरोमाइसिटीज में स्पोर, सेक्सुअल स्पोर एब्सेंट। ठीक है बच्चों, यदि हम फ्रूटिंग बॉडी की बात करते हैं तो ओमाइसिटीज में fruiting body absent, fruiting body एब्सेंट, यहाँ पर भी एब्सेंट होगा। यहाँ पर होगा बच्चों एस्कोकार्प, एस्कोमाइसिटीज में एस्कोकार्प बनेगा, बेसिडियोमाइसिटीज में बेसिडियोकार्प बनेगा और ड्यूटेरोमाइसिटीज में एब्सेंट। बच्चों यहाँ पर कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, जैसे अस्टिलेगो पक्सीनिया, इनके अंदर बेसिडियोकार्प नहीं बनता है। एस्कोमाइसिटीज में यीस्ट जो है बच्चों उसके अंदर एस्कोकार्प नहीं बनता है, ठीक है बच्चों। और जो मशरूम का एडिबल पार्ट होता है वो भी बेसिडियोकार्प ही होता है बच्चों, ठीक है। फिर इसके अलावा और डिफरेंस देखते हैं हम, डाइकैरियोटाइजेशन। डाइकैरियोटाइजेशन का मतलब क्या है बच्चों? डाइकैरियोटाइजेशन का मतलब है डाइकैरियोटिक माइसीलियम का फॉर्मेशन होना। डाइकैरियोटाइजेशन एब्सेंट, यहाँ पर भी एब्सेंट। डाइकैरियोटाइजेशन होता है किसमें? एस्कोमाइसिटीज में, बेसिडियोमाइसिटीज में, ड्यूटेरो में एब्सेंट होता है। और एस्को में डाइकैरियोटाइजेशन की जो फेज होगी सेकेंडरी माइसीलियम वाली वो शॉर्ट ड्यूरेशन की होगी, जबकि बेसिडियोमाइसिटीज में मेन फेज जो है वो होगी, ठीक है बच्चों। और इसके अलावा अब देखते हैं हम इनके एग्जाम्पल्स। ओमाइसिटीज के एग्जाम्पल्स, मेन मेन एग्जाम्पल्स कौन कौन से हैं? जाइगो। बच्चों कुछ एग्जाम्पल जो आप ध्यान रखेंगे ओमाइसिटीज में एल्ब्यूगो, जो बहुत सिंपल एग्जाम्पल है जो ध्यान रखना मस्ट है, एल्ब्यूगो पाइथियम। जाइगोमाइसिटीज में आप जो एग्जाम्पल ध्यान रखेंगे वो है राइजोपस, म्यूकर। और एस्कोमाइसिटीज में जो आप एग्जाम्पल ध्यान रखेंगे वो है mushroom, sorry Morchella tuber aestivum, then Penicillium, Aspergillus, Neurospora crassa, ठीक है बच्चों। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है यीस्ट एस्कोमाइसिटीज में। बेसिडियोमाइसिटीज में मशरूम, अस्टिलेगो, पक्सीनिया और ड्यूटेरोमाइसिटीज में बच्चों हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी, अल्टरनेरिया सोलेनाई, ट्राइकोफाइटॉन, ठीक है बच्चों, सर्कोस्पोरा और कोलियोट्राइकम। तो बच्चों कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जो आपको यहाँ पे ध्यान रखने हैं और हम थोड़े से एग्जाम्पल्स के बारे में और देखते हैं। तो बच्चों देखते हैं क्लासिफिकेशन, कुछ एग्जाम्पल ओमाइसीट्स के। तो ओमाइसीट्स के एग्जाम्पल में बच्चों आपको जो एग्जाम्पल्स ध्यान रखने हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट तो है एल्ब्यूगो। एल्ब्यूगो की वजह से जो डिजीज़ होती है उसका नाम है white rust, wheat rust disease और white rust disease of crucifer. बच्चों इसको W H E A T wheat rust disease जो है वो बोलना ज़्यादा ठीक रहेगा। तो बच्चों वीट नहीं सॉरी वाइट रस्ट डिजीज़ जो है वो आ, किसके अंदर होगा? क्रूसीफर के अंदर। वीट रस्ट जो होता है बच्चों वो आ, होता है पक्सीनिया से। वीट रस्ट जो है वो आप पढ़ेंगे बेसिडियोमाइसिटीज में, ठीक है बच्चों। तो ओमाइसिटीज के अंदर फाइटोप्थोरा इन्फेस्टेंस जो है उससे लेट ब्लाइट डिजीज होता है, इसको फेमाइन ऑफ आयरलैंड बोलते हैं। पाइथियम से डैम्पिंग ऑफ होता है और स्क्लेरोस्पोरा ग्रामिनिकोला जो है वो ग्रीन ईयर डिजीज और एल्ब्यूगो जो है उससे वाइट रस्ट डिजीज होता है बच्चों। एल्ब्यूगो वाला एग्जाम्पल मोस्ट इंपॉर्टेंट। फिर बच्चों जाइगोमाइसिटीज के अंदर कुछ एग्जाम्पल, यहाँ पर दो एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है बच्चों, राइजोपस एंड म्यूकर। जो राइजोपस होता है इसको हम ब्लैक ब्रेड मोल्ड भी बोलते हैं बच्चों, और म्यूकर को काउ डंग मोल्ड भी बोलते हैं। और म्यूकर जो है वो सिट्रिक एसिड प्रोड्यूस करता है। पाइलोबोलस जो है बच्चों वो भी जाइगोमाइसिटीज़ का मेंबर होता है। बच्चों एस्कोमाइसिटीज़ के एग्जाम्पल में इंपॉर्टेंट है Penicillium notatum, first antibiotic discover होता है पेनिसिलियम नोटेटम से। इसके अलावा पेनिसिलियम ग्रिसोफिल्विन जो है बच्चों, ग्रिसोफिल्विन से भी एंटीबायोटिक मिलते हैं। पेनिसिलियम की और वैरायटी रॉक्यूफर्टाई जो होता है वो रॉकफर्टाई चीज़ बनाने में काम आता है। और पेनिसिलियम क्राइसोजिनम जो है बच्चों, इससे एंटीबायोटिक पेनिसिलिन जो है उसका कमर्शियल प्रोडक्शन होता है। इसके बाद में नेक्स्ट बच्चों एस्परजिलस, एस्परजिलस को ब्लैक, ब्लैक और ब्राउन मोल्ड भी बोलते हैं बच्चों, और ये एफ्लोटॉक्सिन प्रोड्यूस करता है जो कि एक कार्सिनोजेनिक सब्सटेंस होता है। इसे हम लेबोरेटरी वीट भी बोलते हैं। क्लेविसेप्स से इरकट डिजीज होता है बच्चों, क्लेविसेप्स पुरपुरा जो है उससे इरगोटिन मिलता है और इससे एक narcotic drug LSD, lysergic acid diethylamide जो है हेलुसिनोजेनिक ड्रग जो है वो भी ऑब्टेन किया जाता है। मोर्शेला बच्चों इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, मोर्शेला एडिबल, एडिबल fungi है और इसे मोरल्स भी बोलते हैं बच्चों। न्यूरोस्पोरा, न्यूरोस्पोरा भी इंपॉर्टेंट है बच्चों से रेड और पिंक मोल्ड बोलते हैं और ये जेनेटिकल एक्सपेरिमेंट्स में जो है वो काम आता है। एरिसिफे, एरिसिफे से पाइड्री माउल्ड्यू डिजीज होता है। पेजिजा क्लब fungi है, ट्राइकोफाइटोन और माइक्रोस्पोरम बच्चों इसके अंदर इम्परफेक्ट स्टेज जो होती है वो उसको हम रखते हैं कहाँ पर, उसको हम रखते हैं ड्यूटेरोमाइसिटीज़ में। जो परफेक्ट स्टेज होती है बच्चों वो होती है किसके अंदर, एस्को, एस्कोमाइसिटीज़ में। ठीक है बच्चों, जिबरेला फ्यूजिकोराई से जिबले, जिबरलिन मिला था और आ, मिलता है। और ईस्ट जो है बच्चों वो यूनिसेलुलर fungi है जो कि five kingdom classification के अकॉर्डिंग protista में होना चाहिए, बट इसको यहाँ पर क्लासीफाई किया जाता है क्योंकि ये fungi के जैसे प्रॉपर्टीज़ शो करता है। ठीक है बच्चों, अब देखते हैं बच्चों बेसिडियोमाइसिटीज़ के मेंबर। तो बच्चों बेसिडियोमाइसिटीज़ के कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल में सबसे इंपॉर्टेंट जो है एक पक्सीनिया, पक्सीनिया जो है उससे वीट और बरबेरी प्लांट जो है उसके ऊपर डिजीज़ होती है। वीट रस्ट जो है वो पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिकाई जो है उससे होता है। इसके बाद में बच्चों मशरूम बहुत इंपॉर्टेंट है। मशरूम के अंदर दो कैटेगरी देखते हैं हम, एक अगेरिकस, बाइस्पोरस अगेरिकस जो है एडिबल होता है और डिलीशियस मशरूम होता है, जबकि अमेनिटा की यदि हम बात करें तो ये बहुत ही डेंजरस होता है, इसे हम डेथ कप भी बोलते हैं, पॉइजनस मशरूम है, टोड स्टूल भी बोलते हैं बच्चों इसको। बच्चों पक्सीनिया जो है उसको हमने क्या बोला, इसको बोलते हैं हम रस्ट fungi. और ऐसे ही बच्चों एक fungi होता है स्मट fungi, अस्टिलेगो, अस्टिलेगो न्यूडा जो होता है इससे लूज स्मट डिजीज होती है या इससे कवर स्मट डिजीज होती है बच्चों, और आ, ये डिजीज जो है वो फ्लावर एंड सीड के थ्रू जो है वो स्प्रेड होती है। इसके अलावा बच्चों पफ बॉल लाइकोपोडॉन जो होता है वो इसका मेंबर है, और ब्रैकेट fungi या शेल्फ fungi जो वो भी, वो भी मेंबर होता है किसका, बेसिडियोमाइसिटीज़ का। पफ बॉल को हम यंग स्टेज में खाते भी हैं, यंग स्टेज में एडिबल भी होता है। ठीक है बच्चों, तो बच्चों आज हमने पढ़ लिया कि fungi के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कौन-कौन से मेथड हैं और उसके क्लासेस क्या हैं, उनके क्या-क्या फीचर्स हैं और एग्जांपल्स। ठीक है बच्चों, अब हम देखते हैं कुछ क्वेश्चन fungi के रिलेटेड।
तो बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ पर देख रहे हैं आप, penicillium, penicillin is obtained from. तो पेनिसिलिन जो है वो बच्चों सबसे पहले डिस्कवर हुआ था किससे? सबसे पहले पेन-, पेनिसिलियम नोटेटम से डिस्कवर हुआ था, बट कॉमर्शियल लेवल पे इसका प्रोडक्शन जो होता है वो पेनिसिलियम क्राइसोजिनम से होता है। ठीक है बच्चों, माइसीलियम ऑफ एल्ब्यूगो इज, बच्चों एल्ब्यूगो जो है वो किसका मेंबर है? ओमाइसिटीज का मेंबर है, और हमने पढ़ा था उसके अंदर सिनोसाइटिक यानी अनसेप्टेट एंड मल्टीन्यूक्लिएटेड टाइप का, अ, माइसीलियम होता है। द फंगस विदाउट माइसीलियम, कौन सा fungi ऐसा है इसमें माइसीलियम नहीं बनता बच्चों? वो यूनिसेलुलर जो ईस्ट होते हैं, सैक्रोमाइसिस होते हैं, वो होते हैं। हेट्रोथैलिज्म का मतलब क्या होता है बच्चों कि दो सेपरेट हाइफी हो जिनके ऊपर मेल और फीमेल गैमेटेंजिया बन रहे हैं, यानी स्ट्रेन जो है वो, अ, फिजियोलॉजिकली डिफरेंट होने चाहिए, जेनेटिकली डिफरेंट होने चाहिए। ठीक है बच्चों, प्लाज्मोगैमी रेफर्स टू, प्लाज्मोगैमी का मतलब क्या होता है बच्चों? Fusion of two, uh, haplo-, two haploid hyphae with simultaneous nuclear fusion, wrong बच्चों। Fusion of two haploid hyphae without simultaneous nuclear fusion, यानी पहले साइटोप्लाज्म तो फ्यूज हो गया, न्यूक्लियस जो है वो बाद में फ्यूज होगा, उसको हम बोलेंगे प्लाज्मोगैमी। ठीक है बच्चों, तो बच्चों, अ, जो fungi है वो आप लोगों ने पढ़ लिया है और इस चैप्टर को हम कंटिन्यू करेंगे अब नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप पढ़ते रहिए। Bye bye.